हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है यूपी पीसीएस प्री 2018 प्रैक्टिस सेट के इकतीसवें पार्ट में। तो दोस्तों, हम लोग करंट अफेयर्स को कर रहे हैं, थोड़ा सा पिछड़े हैं हम लोग, लेकिन हिम्मत नहीं हारेंगे और धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़ते जाएँगे। तो आइए करंट अफेयर्स को शुरू करते हैं। पहला है, पाक को एफ ए टी एफ की ग्रे सूची में डाल दिया गया है। दोस्तों याद रखिएगा कि पाकिस्तान को एफ ए टी एफ का फुल फॉर्म जो है जान लीजिएगा दोस्तों, ये होता है financial action financial action task force. याद रखिएगा इसका गठन जो है दोस्तों ये 1989 में जी सेवन के जो जी जो देश विदेश के जो पूरे विश्व के जो सात विकसित देश हैं, जिसमें Canada, USA, Britain, France, Germany, Japan, Italy और रूस को इसमें इससे निष्कासित कर दिया गया दोस्तों। पहले रूस भी था इसमें जी एट में, अब ये जी सेवन हो गया है। तो इसके तहत इसका जो है गठन हुआ था। जी सेवन ने जो है इस इस संगठन को इसको इस संगठन को शुरू किया था दोस्तों 1989 में। तो याद रखिएगा कि यह आतंकी संगठनों के वित्त पोषण एवं मनी लॉन्ड्रिंग में असफल रहने के बाद, याद रखिएगा दोस्तों, पाकिस्तान जो है आतंक आतंकी संगठनों के वित्त पोषण एवं मनी मनी लॉन्ड्रिंग में असफल साबित हुआ और इसी कारण उसे जो है पाकिस्तान को जो है इस संगठन ने यानी एफ ए टी एफ ने ग्रे सूची में डाल दिया। हालाँकि पाकिस्तान और इसकी जो बैठक हुई थी, जो ये डिसीजन लिया गया था, वो पेरिस एफ ए टी एफ की जो बैठक हुई थी यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसकी जो बैठक हुई थी पेरिस में दोस्तों 24 और 29 जून तक, इसके बीच इसके दौरान इसकी जो बैठक जो है वो संचालित हुई थी पेरिस में, वहाँ पे ये उस बैठक में इसमें वो निर्णय इस ये इस बात का निर्णय लिया गया था कि पाकिस्तान को ग्रे सूची में डाला जाएगा और डाल दिया गया। हालाँकि पाकिस्तान जो है इससे बचने की भरपूर कोशिश किया, वह अपनी स्थिति को काफ़ी उसने जो है एफ ए टी एफ के सामने गिड़गिड़ाया भी, काफ़ी कुछ अपने जो है वो वादा किए और उसने एक प्रस्ताव जो है 26 सूत्री कार्य योजना जो है वो एफ ए टी एफ के सामने प्रस्तुत किया, जिसमें उसने कहा कि अल कुछ आतंकी संगठनों संगठनों जैसे अलकायदा, I S I S, Jaish Mohammed और तालिबान और लश्कर तैयबा आदि इन संगठनों को जो है वो वित्तीय मदद अब नहीं देगा, आगे चल कर के उनको भी कोई ऐसा मदद नहीं देगा। और इस मदद को पूर्ण रूप से रोकने के लिए उसने पंद्रह माह की, पंद्रह फिफ्टीन मंथ्स का उसने समय मांगा एफएटीएफ से, जिसको एफएटीएफ ने खारिज कर दिया दोस्तों और उसको ग्रे सूची में डाल दिया। अब इससे ये होगा कि पाकिस्तान को जो अंतर्राष्ट्रीय जो सहायता मिलती है, जो फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलती है, उसमें इसको काफ़ी दिक्कत आने वाली है दोस्तों। फाइनेंशियली फाइनेंशियली असिस्टेंस तो मिलेगी, लेकिन उस उस पैसे का, उस वित्त का, उस मनी का क्या किया जा रहा है उस पर कड़ी निगरानी रखी जाएगी, उस पर काफ़ी जांच होगा। और इससे क्या होगा कि जो फॉरेनर्स इन्वेस्टर्स हैं वो जो है देश में, पाकिस्तान जैसे देश में इन्वेस्ट करने से वो बचेंगे, कतराएंगे। और जो उसका जो वर्ल्ड में क्रेडिट है वो गिर रहा है, उसकी साख गिर रही है, जिससे पाकिस्तान को आर्थिक नुकसान होगा दोस्तों। काफ़ी नुकसान, इससे उम्मीद है कि काफ़ी नुकसान होगा। हालांकि पाकिस्तान इससे बचने की भरपूर भरपूर कोशिश किया, उसने अपना 26 सूत्रीय कार्य योजना जो है वो एफएटीएफ के सामने प्रस्तुत की, लेकिन एफएटीएफ ने अंततः उस इस सारी चीज़ों को खारिज करके उसको ग्रे सूची में डाल दिया। तो दोस्तों याद रखिएगा कि ये पहला देश नहीं है जो ग्रे सूची में शामिल हुआ है। इसके पहले जो है कुछ कंट्रीज़ जो है शामिल हुए हैं, जैसे ट्रिनिडाड एंड टोबैगो थे, यमन था, सर्बिया था, इजिप्ट था, इथोपिया था। इजिप्ट का नाम नहीं है दोस्तों, इजिप्ट ना बोलिएगा। श्रीलंका को भी इसमें शामिल किया गया है दोस्तों विगत पास्ट में। ईरान, इराक, सीरिया को, नॉर्थ कोरिया और, और ट्रिनिडाड एंड टोबैगो हमने बोल ही दिया, वनुआतु वगैरह, सर्बिया वगैरह को इसमें शामिल किया गया। तो कुन देशों को जिस जो इसमें शामिल किया गया दोस्तों उसको याद रखिएगा। ये ग्रे लिस्ट है दोस्तों, ब्लैक लिस्ट से कंफ्यूज ना होइएगा। ब्लैक लिस्ट में शामिल होने पे क्या होता है कि पूरी तरह से असिस्टेंस बंद हो जाती है दोस्तों। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये ग्रे ग्रे सूची है, न कि ये ब्लैक लिस्ट है, ब्लैक सूची नहीं है, ब्लैक सूची में नहीं डाला गया है। 2001 में जो यूएसए में आतंकी गतिविधियां हुई थी, आतंकी हमला हुआ था दोस्तों वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे, वो आपको याद ही होगा। 26 सितंबर 2001 को ये घटना घटी थी, जिसपे आतंक आतंकियों ने जो है वो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को गिरा दिया था। उस पे उस पे उस दोनों जो ट्विन बिल्डिंग्स थी उस पे एरोप्लेन से उसको टकरा दिया, जिसकी वजह से उसमें आग लग गई और उसमें काफ़ी लोग मारे गए थे दोस्तों। तो ये याद रखिएगा। तो उस समय से इस संगठन ने, एफएटीएफ ने, जो आतंकी संगठनों का वित्त पोषण है उसको भी, उसको अपने निगरानी में शामिल कर लिया, उसको भी अपने दायरे में ले लिया दोस्तों। तो अब <clears throat> जब इसकी स्थापना हुई, एफएटीएफ के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। एफएटीएफ को हमने जैसे पहले बताया कि जी सेवन के देशों ने इसको शुरू किया था 1989 में, और इसमें जो है उस समय 16 सदस्य शामिल थे। अब इस समय वर्तमान में इसके सैंतीस सदस्य हैं दोस्तों, और भारत भी इसका एक सदस्य देश है। इसमें जो है जो दो क्षेत्रीय दलें जो हैं, दलों, दलें जो है वो इससे इसमें शामिल है दोस्तों, और वो है यूरोपियन यूनियन और दूसरा है जीसीसी। जीसीसी का मतलब थोड़ा जान लीजिए दोस्तों, इसका फुल फॉर्म होता है Gulf Cooperation Council. Gulf Cooperation Council को याद रखिएगा कि गल्फ कोऑपरेशन इसका जो अस्तित्व में आया, यह जो इसका जो चार्टर बना वो 25 मई 1981 को बना है दोस्तों, यानी ये अस्तित्व में आया 25 मई 1981 को। इसके तहत जो है जो अरब अरब प्रायद्वीप है, या अरब प्रायद्वीप के बारे में हम एक बात और बता देना चाहते हैं दोस्तों कि यह दुनिया का, पूरे विश्व का, पूरे ग्लोब का यह सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। भारत के प्रायद्वीप से, पेनिनसुलर इंडिया से इसको कंफ्यूज नहीं करिएगा दोस्तों। अरब का प्रायद्वीप जो है वो विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। और इसमें जो है दोस्तों, इसमें जो कंट्रीज आते हैं उसका नाम याद रखिएगा। जो जी, जो इस प्रायद्वीप के साथ सटे हुए कंट्रीज हैं, देश हैं, वो इसमें इंक्लूड हैं। और इसमें जो है जो देश हैं वो जैसे कुवैत, और कुवैत के बाद आप आ जाइएगा कतर, कतर के बाद आ जाइएगा बहरीन, और बहरीन के बाद आ जाइएगा सऊदी अरब, और सऊदी अरब के बाद आ जाइएगा यूएई, और यूएई के बाद आ जाइएगा दोस्तों ओमान। तो ये इसके जो है सदस्य देश हैं, इसको थोड़ा सा याद रखिएगा। इराक इसमें सम्मिलित नहीं है, और ये ध्यान दीजिएगा कि ईरान, इराक इसमें सम्मिलित नहीं है। तो ये इसके सदस्य देश हैं। अगला है तो अगला जो टॉपिक है दोस्तों वो है सुरक्षा परिषद में जो पांच नए सदस्य, अस्थायी सदस्य जो शामिल हुए हैं, उनको आप जान लीजिएगा थोड़ा सा। इसके, इसको जो है चुना गया था दोस्तों, जो बाई महासभा के, संयुक्त राष्ट्र संघ के महासभा के जो बहत्तरवां सत्र हुआ था जून में, 6 जून 2018 को दोस्तों, उसके तहत जो है इन देशों को, इन पांच देशों को जो है वो सम्मिलित किया गया था, चुना गया था उसमें। तो पांच देशों में याद रखिएगा दोस्तों, जो चार जो देश थे वो निर्विरोध चुने गए थे, जो जैसे कि वेस्टर्न यूरोप के जो दो कंट्रीज रिप्रेजेंट करते हैं इसमें महासभा में, वो दो कंट्री थे दोस्तों जर्मनी एंड बेल्जियम, ये निर्विरोध चुने गए थे दोस्तों।
और अगला है जो कैरेबियन और लैटिन अमेरिका को जो रिप्रेजेंट करता है, वो जो था दोस्तों वो डोमिनिकन रिपब्लिक था। याद रखिएगा, डोमिनिकन गणराज्य जिसको बोलेंगे, उसका जो पोजीशन है, उसका जो स्थान है, उसका जो ग्लोब में स्थान है उसको देख लीजिएगा, उसका एग्जैक्ट लोकेशन देख लीजिएगा दोस्तों। वो करब सागर, कैरेबियन सागर में स्थित देश है। तो ये इसको भी निर्विरोध चुना गया दोस्तों। अगला था जो अफ्रीका को रिप्रेजेंट करता है, अफ्रीका महाद्वीप को जो रिप्रेजेंट करता है, उसमें से दक्षिण अफ्रीका को चुना गया और ये भी जो है निर्विरोध चुना गया। यानी इन चार देशों को निर्विरोध चुना गया है दोस्तों। लेकिन एशिया से जो एकमात्र देश का चुनाव होना था उसमें जो है थोड़ा विवाद हो गया, क्योंकि दो दो देश जो है आमने सामने हो गए। एक था मालदीव और दूसरा था दोस्तों इंडोनेशिया। तो इंडोनेशिया और मालदीव में जो दो सामने देश, दो दो देश सामने आने की वजह से वहाँ चुनाव जो है होना करवाना पड़ा, जिसमें इंडोनेशिया ने बाजी मार लिया। उसको इंडोनेशिया को जो मत, मत मिले वो 144 मत मिले दोस्तों, और मालदीव को जो मत मिले वो इस तरह से छः छियालीस मत उसको मालदीव को मिलते हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये याद रखिएगा कि इन देशों को जो है वो अब इनका कार्यकाल जो है दोस्तों याद रखिएगा कि 1 जनवरी 2019 से इनका कार्यकाल शुरू होगा और ये चलेगा 31 दिसंबर 2000 2020 तक। 31 दिसंबर 2020 तक इनका कार्यकाल चलेगा दोस्तों। और ये जो देश जिनको ये रिप्लेस किए हैं उनको भी याद रखिएगा। जो स्थान जिनका ये लेंगे वो है दोस्तों इथोपिया। इथोपिया को देख लीजिएगा, ये अफ्रीका के हॉर्न में आता है, हॉर्न कंट्री में आता है, जो हॉर्न है अफ्रीका का उसमें आता है। और अगला है कजाकिस्तान। कजाकिस्तान का भी पोजीशन देख लीजिएगा दोस्तों, ये सबसे बड़ा दुनिया का लैंडलॉक्ड कंट्रीज है। याद रखिएगा, ये सबसे बड़ा दुनिया का लैंडलॉक्ड कंट्रीज यानी यानी जो स्थलीय देश है ये, इसके सामने इसके इसके इससे समुद्र से जुटा नहीं है ये, तो ये उसी को लैंडलॉक्ड कंट्रीज कहते हैं दोस्तों। तो कजाकिस्तान, बोलीविया को याद रखिएगा, ये दक्षिण अमेरिका का एक देश है, ये भी लैंडलॉक्ड कंट्रीज है। स्वीडन को याद रखिएगा और नीदरलैंड को याद रखिएगा। तो इन देशों की सदस्यता जो है वो 31 दिसंबर 2018 को समाप्त होने वाली है और 1 जनवरी 2019 से यही देश जो अभी हमने नाम बताया, कौन-कौन से थे वो नाम एक बार फिर दोहरा लेते हैं। वो था जर्मनी, बेल्जियम, ये पश्चिम यूरोप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अफ्रीका को रिप्रेजेंट करने वाले दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका है, और लैटिन अमेरिका और कैरेबियन द्वीप को रिप्रेजेंट करने का जो, जो चुनाव हुआ उस देश से चुनाव हुआ वो डोमिनिकन रिपब्लिक है, डोमिनिकन गणराज्य है। और जो एशिया महाद्वीप से जिसका चुनाव हुआ, जैसे एक देश का चुनाव करना था उसका चुनाव के जरिए उसका नतीजा निकलना, निकला और वो था इंडोनेशिया दोस्तों। तो ये याद रखिएगा कि इंडोनेशिया जो है वो एशिया से एशिया को रिप्रेजेंट करता है, अब वो उसका स्थान ले लिया। अगला है जो सुरक्षा परिषद के पाँच अन्य अस्थायी सदस्य देश हैं जो कि इसमें बने रहेंगे दोस्तों, उनका भी नाम याद रखिएगा। यानी टोटल अस्थायी देश हमेशा दस बने रहते हैं, तो वो हैं Ivory Coast, Equatorial Guinea, Kuwait, Poland और पेरू। ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इन देशों का नाम याद रखिएगा। जो और अस्थायी सदस्य आप जानते ही हैं, ये जो पांच, जो पांच, पांच अस्थायी यानी परमानेंट जो मेंबर्स हैं सिक्योरिटी काउंसिल के दोस्तों, वो है Britain, France, Germany, USA, China and Russia. इसमें से आपको एक को निकालना पड़ेगा और वो एक जो है जर्मनी नहीं है दोस्तों। तो ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है, उसमें जर्मनी का नाम दे दिया गया था, तो जर्मनी अस्थायी सदस्य देश नहीं है। अस्थायी जो पांच सदस्य हैं सिक्योरिटी काउंसिल के, याद रखिएगा सिक्योरिटी काउंसिल सुरक्षा परिषद, उसके जो है जो दो पांच जो अस्थायी सदस्य हैं वो हैं USA, Britain, France, China and Russia. तो अगला है वैश्विक शांति सूचकांक। याद रखिएगा दोस्तों, इस सूचकांक को जो है 2018 में इस सूचकांक को जो है ये हर साल सूचकांक प्रस्तुत करता है Institute for Economic Peace, Institute for Economic and Peace IEP, याद रखिएगा इसको। इसके तहत जो है एक देशों में स्टडी किया गया, रिसर्च किया गया, जिसमें ये पाया गया कि इस वर्ष यानी पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष जो है जो वैश्विक अशांति है वो ज़ीरो दशमलव दो सात परसेंट की इसमें वृद्धि हुई है, यानी पूरा ग्लोब जो है वो थोड़ा सा अशांत हुआ है दोस्तों। उसका परसेंटेज भी इसने बताया है, वो है ज़ीरो पॉइंट टू सेवन परसेंट। याद रखिएगा, इसका केंद्रीय विषय है, इसका केंद्रीय विषय बहुत इंपॉर्टेंट है। उसका केंद्रीय विषय है दोस्तों एक जटिल विश्व में शांति का मापन, एक जटिल विश्व में शांति का मापन यानी measuring peace in a complex world, ये इसका विषय था दोस्तों। और याद रखिएगा 2018 में 2017 से अगर हम तुलना करते हैं तो ये पाते हैं कि बानवे देश जो है वो उनकी शांति के स्तर में गिरावट दर्ज की गई है दोस्तों। 92 कंट्रीज़ में शांति का जो स्तर है वो गिर गया है, यानी वो अशांत हुए हैं पिछले साल की तुलना में। और दूसरा जो है वो जो इकहत्तर देश और हैं उनमें जो है दोस्तों पिछले साल के कंपैरिजन में, अगर कंपैरिजन हम पिछले साल से करते हैं उनका 2017 का जो इंडेक्स है अगर हम उसका तुलना करते हैं तो उसमें ये पाते हैं कि इसमें जो है शांति में वृद्धि हुई है, सुधार हुआ है। तो ये इसके लिए ये देखते हुए इकहत्तर कंट्रीज़ के लिए तो सही है। आगे है, अगर हम देखें कि दुनिया में सर्वश्रेष्ठ यानी सबसे ज़्यादा शांति किस देश में स्थापित है, किस देश में है, तो वो है आइसलैंड। दोस्तों इसको मत भूलिएगा, आइसलैंड को मत भूलिएगा, क्योंकि यह पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा शांत देश है। और अगर अशांत, सबसे ज़्यादा अशांत देश यानी कुल एक देशों में ही इसमें स्टडी किया गया है, या दोस्तों ये याद रखिएगा, तो सबसे ज़्यादा अशांत देश जो है वो सीरिया है। सीरिया का स्थान जो है वो एक सौ तिरसठवां, वन सिक्सटी थर्ड रैंक पे है वो दोस्तों, वो सबसे ज़्यादा अशांत घोषित किया गया है। और अगर हम भारत का स्थान देखें तो इसमें जो है भारत के स्थान में पिछले साल से एक स्थान की जो है वो सुधार हुआ है। पिछले साल दोस्तों भारत जो है एक सौ सैंतीसवें स्थान पे था, इस साल 2018 में वो एक सौ छत्तीसवें स्थान पे आ गया है। यानी जो टोटल नंबर ऑफ कंट्रीज हैं 163, तो वन को छोड़ दीजिए, 63 को पलट दीजिए तो 136 आ जाएगा, वही भारत का स्थान है। तो इस तरह से याद करना आसान हो जाएगा दोस्तों। अगर हम कंपैरिजन करें विगत कुछ वर्षों में तो हम देखेंगे कि 2015 में भारत का स्थान जो है एक सौ तैंतालीसवां था, 2016 में भारत का स्थान जो है एक सौ इकतालीसवां था और 2017 में दोस्तों एक सौ सैंतीसवां था और 2018 में एक सौ छत्तीसवां स्थान इस समय वर्तमान में है दोस्तों। यानी कुल मिलाकर के हम जो है सुधार के तरफ हैं, हम जो है शांति के तरफ बढ़ रहे हैं, अग्रसर हो रहे हैं। हालांकि ये बहुत धीरे-धीरे है लेकिन अग्रसर हो रहे हैं, ये खुशी की बात है। आगे हम लोग देखते हैं थोड़ा सा भारत की जो अन्य देश हैं, जो पड़ोसी पड़ोसी देश हैं दोस्तों, उनका स्थान को हम लोग थोड़ा सा देख लें। तो भूटान जो है वो विश्व में बीसवें अंडर अंडर ट्वेंटी कंट्रीज़ में आ रहा है दोस्तों। सबसे खुशी की बात यह है कि भूटान हमारा जो पड़ोसी देश है वो काफ़ी शांत है दोस्तों। तो उसका रैंकिंग जो है वर्ल्ड रैंकिंग 163 कंट्रीज़ में नाइनटीन नाइनटीन रैंक पे है और श्रीलंका भी काफ़ी कुछ ठीक पोजीशन पे है, उसका रैंकिंग सिक्सटी सेवेंथ यानी सड़सठवां है दोस्तों। और अगर बांग्लादेश को देखें हम तो वो तिरानवेवां रैंक पर है। नेपाल जो है वो चौरासी देश पर है, चौरानवे एटी फोर्थ रैंक पे है। इस रैंकिंग को थोड़ा सा देख लीजिएगा नेपाल का। चाइना जो है एक सौ बाईसवां देश रैंक पर है और पाकिस्तान जो है दोस्तों वो काफ़ी अशांत है, उसकी स्थिति दयनीय है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान ये दोनों तान तान जो हैं वो हमसे काफ़ी नीचे हैं। हम एक सौ छत्तीसवें रैंक पर हैं, पाकिस्तान एक सौ इक्यानवे रैंक पर है और अफ़गानिस्तान की स्थिति तो और जर्जर है दोस्तों, वो एक सौ बासठवां रैंक पर है। तो इसको भूलिएगा मत, अफ़गानिस्तान जो है यानी उसका पोजीशन नीचे से दूसरे पोजीशन पे है, सीरिया से थोड़ा सा बेहतर, एक स्टेप बेहतर हम कह सकते हैं। अगला है वैश्विक शांति सूचकांक 2018 में, ये याद रखिएगा कि इसमें तीन जो सब्जेक्ट है, तीन जो विषय हम लोग लिए उसके आधार पर इस इंडेक्स को हम लोगों ने जारी किया। वो तीन जो विषय है वो है सामाजिक सुरक्षा का स्तर, जो स्तर हम लोग लिया है वो सामाजिक सुरक्षा से संबंधित लिया है। दूसरा घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष, यानी उस देश में घरेलू संघर्ष कैसा है, कम्युनल राइट्स हो रहे हैं कि नहीं, जो ये देखना है, और अंतर्राष्ट्रीय संघर्ष उसमें कितना है। जैसे सीरिया में हम दोनों में जो है इसका, इसमें जो है उस बहुत ही वर्स्ट पोजीशन है, इसलिए उसका स्थान जो है वो सबसे नीचे पे चला गया है, यानी एक सौ तिरसठवें स्थान पर है वो दोस्तों, यानी सबसे अशांत देश हो गया। देश में तीसरा स्तर जो हम लोग लेते हैं दोस्तों, जो तीसरा विषय लेते हैं वो देश में सैन्यीकरण के स्तर को लेते हैं, उसके आधार पे इनका सूचकांक बनाया गया है दोस्तों। तो ये तीनों स्तर याद रखिएगा। अब याद रखिए जो कुछ देश हैं जो सर्वाधिक शांतिप्रिय देश हैं दोस्तों, उनका जो है रैंकिंग आप याद कर लीजिए, क्रम याद कर लीजिए। सबसे पहला है आइसलैंड, दूसरा है दोस्तों न्यूजीलैंड, तीसरा है दोस्तों ऑस्ट्रिया। इसमें कंफ्यूज ना होइएगा, नॉर्वे स्वीडन उसमें न जाइएगा, ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड और स्विट्ज़रलैंड में मत बहकिएगा दोस्तों, इसमें थोड़ा सा अलग है। जो सबसे शांत देश है वो आइसलैंड है। दूसरे नंबर पर दोस्तों न्यूजीलैंड है। आइसलैंड का स्कोरिंग याद करिएगा, पहला का स्कोर याद कर लीजिएगा 1.096 है। और जो सबसे अशांत देश है that is Syria, उसका जो स्कोर है दोस्तों वो 3.6 है। तो इन दोनों का स्कोर याद रखिएगा, बाकी का स्कोर याद करने की ज़रूरत नहीं है। जो स्कोर उनको मिला गया है, दिया गया है, उसके आधार पे आइसलैंड सबसे शांत, उसके बाद न्यूजीलैंड, उसके बाद ऑस्ट्रिया, उसके बाद पुर्तगाल और उसके बाद डेनमार्क है दोस्तों। तो इन पांचों को याद रखिएगा। और सर्वाधिक अशांत जो हैं वो पांच हैं। सीरिया सबसे अशांत है, फिर अफगानिस्तान, फिर उसके बाद दक्षिण सूडान, फिर उसके बाद इराक और फिर जो है सोमालिया। तो सोमालिया का वन फिफ्टी नाइन्थ रैंक है दोस्तों, ये याद रखिएगा। एक और बहुत चौंकाने वाली रिपोर्ट इसमें आई थी, वो रशिया के बारे में आई थी दोस्तों। रशिया जो है वो काफ़ी अशांत है, उसका रैंकिंग जो है दोस्तों one fifty fourth in the world है, यानी उसकी स्थिति जो है पाकिस्तान से भी दयनीय है, दुखद है। तो इसको भी याद रखिएगा। अब अगला टॉपिक है, भारत विश्व में हथियारों का सबसे बड़ा क्रेता है दोस्तों, ये कहा है सिपरी ने। सिपरी का याद रखिएगा दोस्तों, इसका फुल फॉर्म है Stockholm International Peace Research Institute, SIPRI, S I P R I. तो एस से हो गया स्टॉकहोम, स्टॉकहोम याद रखिएगा दोस्तों, ये कैपिटल सिटी है किसका, ये आपको बताना है, ये है स्वीडन का। तो इस, इस जो देश जैसे जैसे आ रहे हैं, हम उनको दोस्तों को दो, दोस्तों देशों को जो है हम लोग धीरे धीरे उनको विश्व लेवल पे देखेंगे, उनको ग्लोब पर उनका पोजीशन भी देखते जाएंगे और इससे हम अपनी तैयारी को और पुख्ता कर सकते हैं दोस्तों। तो ध्यान दीजिए, जागिए और थोड़ा सा इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, थोड़ा सा लाइक करिए, थोड़ा शेयर करिए, ताकि कुछ सब्सक्रिप्शन इसका बढ़े, कुछ हमको भी अच्छा लगे कि मेरा मेहनत जो है वो आपके लिए वो काफ़ी सार्थक हो रहा है। तो इसका, इसको भूलिएगा मत दोस्तों, मैं बार-बार नहीं कहूँगा क्योंकि मैं खुद ही इस परीक्षा में सम्मिलित हूँ। ये मेरा लास्ट अटेम्प्ट है, होते हुए भी, लास्ट अटेम्प्ट होते हुए भी मैं आप के, के लिए सारा जो है करेंट पॉलिटी और जो है जीएस के कुछ क्वेश्चंस, जैसे हिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जो आसान आसान पॉइंट्स है, हिस्ट्री तो कंप्लीट नहीं हो सकता दोस्तों, काफ़ी बड़ा सब्जेक्ट है, लेकिन जो छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जिसको हम मिस नहीं कर सकते, मिस होने पे खतरा हो जाएगा दोस्तों, तो इसीलिए उसको देख लेंगे। करंट अफेयर्स यूपी के लिए हम बहुत मायने रखता है, हम बताए थे। सेंसस भी हम लोग देखेंगे और यूपी स्पेशल भी देखेंगे। मैं रात रात भर आपके लिए जगने के लिए तैयार हूँ, आप हमारा साथ दीजिए और फिर आगे हम अपने जीवन को जो है वो सुखमय और आगे की तरफ ले जाएं। ये हम आप, आप लोगों के लिए भी ये कामना करते हैं कि आप लोग जो है थोड़ा मेहनत और बढ़ाइए, सुबह जगिए। सुबह हम वीडियो देखते हैं कि देखते हैं व्हाट्सएप पे कितने लोगों ने देखा है, तो हम ये पाते हैं कि दो चार लोग जो है बहुत सुबह जग जा रहे हैं और बाकी ये जो है वो सो रहे हैं। तो सोइए मत इतना, आगे बढ़िए। आगे देखते हैं, सिपरी का हम लोगों ने फुल फॉर्म कर लिया, यानी स्टॉकहोम, ये Stockholm International Peace Research Institute, ये जो है ये अपना जो रिपोर्ट जारी किया था दोस्तों, ये 13 मार्च 2018 को जारी किया गया था। इसके तहत सबसे बड़ा आयातक देश हथियारों का, सैन्य हथियारों का सबसे बड़ा आयातक देश जो है दोस्तों भारत है, और सैन्य का, सैन्य हथियारों का सबसे बड़ा निर्यातक देश जो है वो अमेरिका है दोस्तों। तो ये पहला दूसरा में मत भूलिएगा।
इसमें बहुत सारा पॉइंट्स आएगा आएगा, इसको ध्यान से देखते हैं हम लोग। रिपोर्ट के अनुसार ये जो रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है ये 2013 से लेके 2017 के बीच का है, स्टडी इसमें किया गया दोस्तों। और इसके पहले जो रिपोर्ट आई थी वो 2008 से लेकर के 2012 के बीच में थी। तो ये ड्यूरेशन, जो ईयर का ड्यूरेशन है, उसको मत भूलिएगा। तो 2008 और 12, जो 2008 से 12 तक का जो इसके पिछले का रिपोर्ट था और 2013 से 17 का जो इस इस वर्ष जो रिपोर्ट आई है, उसका अगर हम लोग कंपैरिजन करें तो हम लोग ये पाते हैं दोस्तों कि हथियारों के आयात में वृद्धि हुआ है। यानी वृद्धि जो है वो भारत में जो है वो ख़ास तौर से वृद्धि हुआ है। अगर भारत के हम सेंस में देखें कि भारत जो है अपने हथियार को आयात करने में बढ़ाया है दोस्तों, यानी पैसा ज़्यादा खर्च कर रहा है हथियार हथियार लेने में, वो 24 परसेंट की बढ़ोतरी बढ़ोतरी हुई है। जबकि चीन और अगर पाकिस्तान को हम देखें तो चीन में 19 परसेंट की कमी दर्ज की गई है दोस्तों, और पाकिस्तान में 36 परसेंट की कमी दर्ज की गई है। तो इस तरह से हम लोग थोड़ा सा सेटिस्फाइड हो जाएँगे अपने सिक्योरिटी को लेकर के, क्योंकि चीन ने जो है अपने आयात को गिराया है, पाकिस्तान ने और अधिक गिराया है। तो ये याद रखिएगा दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है 2013 से 17 के बीच अगर हम देखें कि जो पाँच जो वर्षों वर्षों इस अवधि में जो विश्व में, विश्व के हथियारों में जो पाँच सबसे बड़े आयातक देश है, विश्व के हथियार को जो सबसे ज़्यादा खरीद रहे हैं, उनमें देश पहला तो हमने बता ही दिया कि भारत का है, दूसरा याद रखिएगा ये 2013 से 17 वाला हम बता रहे हैं, इससे पहले वाला तो वो पहले रिपोर्ट में आ चुका है। तो 2013 से 17 का जो रिपोर्ट जो अभी जारी हुआ है 13 मार्च को 2018 को, उसके बारे में हम बता रहे हैं दोस्तों। तो पहला स्थान भारत का है, दूसरा सऊदी अरब का है, भूलिएगा मत इसको, तीसरा मिस्र का है। मिस्र को इजिप्ट भी लिख सकता है क्योंकि ये अफ्रीका का देश है दोस्तों, देख लीजिएगा मिस्र, नील की जो, जिसको नील का उपहार कहते हैं, गिफ्ट ऑफ नाइल, तो उसको देख लीजिएगा, उसको हिंदी में मिस्र लिखते हैं, अंग्रेजी में इजिप्ट लिखते हैं। तो इजिप्ट अगर लिख दे तो कंफ्यूजन मत करिएगा। और चौथ पाँच जो चौथा है दोस्तों वो यूएई है, और पांचवा जो है वो चाइना है। याद रखिएगा दोस्तों, आयातक में भी पांचवें स्थान पे चाइना है और निर्यातक में भी पांचवें स्थान पे चाइना है। ये पॉइंट आप अपने दिमाग में रख लीजिए। और पाकिस्तान का इस मामले में स्थान जो है दोस्तों वो नौवां है। तो ये हमको थोड़ी सी तसल्ली देती है दोस्तों। थोड़ा हम इस पर सब्र करते हैं, थोड़ा हम इससे खुश, खुशी जाहिर करते हैं, क्योंकि वो जो है आयातक में, आयातक के लिस्ट में नौवें स्थान पे है। हालाँकि चीन के तरफ से थोड़ा खतरा है, लेकिन फिर भी हम अब हमारा पोजीशन ठीक है। और अगला है इन्हीं अवधि में जो पाँच यानी 2013 से 17 के अवधि में जो पाँच सबसे बड़े निर्यातक देश हैं उनका दो नाम याद रखिएगा दोस्तों। जो पाँच में हम पाँचवें स्थान पे बोले कि आयातक में चाइना है और निर्यातक में भी पाँचवें स्थान पे चाइना है, तो अंतिम में इसका नाम चाइना आ जाएगा इस लिस्ट में। तो पहला है अमेरिका, दूसरा है रूस, तीसरे पे याद रखिएगा दोस्तों फ्रांस है, इसको कंफ्यूज ना करिएगा। तीसरे पे फ्रांस है, यानी फ्रांस को राफेल विमान के बारे में हम लोग नहीं भूल सकते, तो इसलिए ये फ्रांस जो है तीसरे स्थान पे है। चौथे स्थान पे जर्मनी को कम मत आकिएगा दोस्तों, हालाँकि दोनों विश्व युद्ध में उसके साथ जो है काफ़ी अन्याय हुआ, लेकिन वो एक काफ़ी विकसित देश बन चुका है दोस्तों इस समय, तो इसलिए भूलिएगा मत। चौथे स्थान पे जर्मनी है और पांचवें स्थान पे हमने बता ही दिया कि वो चाइना है। अगला है विश्व वैश्विक आयातक आयात का 12% आयात जो है अकेले भारत करता है, यानी कुल आयात में जो टोटल आयात होते हैं, अगर सौ रुपये का आयात होते हैं तो उसमें भारत जो है अकेले बारह रुपये का आयात करता है। और सऊदी अरेबिया जो है, याद रखिएगा सऊदी अरब जो है वो हमारे पीछे लगा है दोस्तों, वो उसका वो दस परसेंट आयात करता है, पूरे आयात का, पूरे वैश्विक आयात का दस परसेंट वो सऊदी अरब करता है। तीसरे स्थान पे मिस्र है दोस्तों, इसका जो है वो 4.4 करता है। और चौथे स्थान पे दोस्तों वो यूएई है, इसका भी 4.4 है। और पांचवें स्थान पे दोस्तों चाइना है, याद रखिएगा इसका जो है चार परसेंट है। और भारत के जो आयात करता है, भारत जिनसे आयात करता है उनमें सबसे ज़्यादा वो हथियार जो है वो मंगाता है रूस से, उसके बाद अमेरिका से और उसके बाद इजराइल से। यानी भारत को जो तीन जो तीन हथियार सप्लाई करने वाले देश हैं वो सबसे अधिक सप्लाई करता है रशिया, उसके बाद अमेरिका, यूएसए और उसके बाद जो है वो इजराइल। तो याद रखिएगा भारत जो है वो अकेले रूस से लगभग अड़सठ परसेंट जो है रूस से खरीदता है, पंद्रह परसेंट हथियार जो है वो अमेरिका से मंगाता है और ग्यारह परसेंट हथियार जो है वो इजराइल से मंगाता है। इजराइल एक छोटा देश है लेकिन इसको कम मत आंकिएगा दोस्तों। चीन जो आयात करता है वो पैंसठ परसेंट रूस से, क्योंकि आयातक में भी चीन, याद रखिएगा, आयातक में भी पंद्रह, पाँचवें स्थान पे है और निर्यातक में भी पाँचवें स्थान पे है। तो सबसे ज़्यादा वो अपना हथियार जो है वो मंगाता है दोस्तों रूस से। पैंसठ परसेंट हथियार अपना वो रूस से मंगाता है और चौदह परसेंट हथियार वो फ्रांस से मंगाता है और 8.4 परसेंट यानी लगभग साढ़े आठ परसेंट वो हथियार अपना जो है वो यूक्रेन से मंगाता है। तो इसके बारे में भी जान लीजिएगा। और अगर पाकिस्तान का जो स्टडी करें, पाकिस्तान जो कि नौवें स्थान पे आयातक में है दोस्तों, उसको भूलिएगा मत, वो जो है लगभग विश्व के टू पॉइंट पूरे आयात में 2.8 परसेंट आयात वो करता है विश्व का, ये मत भूलिएगा। और उसके लिए चीन जो है वो सबसे ज़्यादा यानी 70 परसेंट वो आयातों में से जो पाकिस्तान आयात करता है उसका 70 परसेंट अकेले चीन जो है उसको ये हथियार प्रोवाइड करता है। उसके बाद अमेरिका का स्थान है 22 परसेंट और रशिया उसके बाद तीसरे स्थान पर है। तो इसको भी देखिएगा दोस्तों, इसको भूलिएगा मत और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है विश्व विश्व में अगर हम देखें तो विश्व का सबसे बड़ा निर्यातक राष्ट्र जो है वो अमेरिका हो जाएगा, यूएसए हो जाएगा। और आयातकों में इसका स्थान जो है वो आयात करने में इसका स्थान जो है वो निर्यात में तो पहला है, आयातक में भी यह चौदहवें पर है। और अमेरिका को याद रखिएगा दोस्तों, ये अपने कुल हथियारों का आयात जो है लगभग 22 परसेंट जर्मनी से करता है और 12-12 परसेंट नीदरलैंड और फ्रांस से करता है। यानी अमेरिका जो है अपना हथियार 22 परसेंट लगभग जर्मनी से मंगाता है और 12 परसेंट नीदरलैंड और 12 परसेंट फ्रांस से मंगाता है। तो इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। और विश्व में हथियार के कुल निर्यात में सर्वाधिक 34 परसेंट का योगदान अमेरिका अकेले कर रहा है दोस्तों। यानी जो हथियार निर्यातक निर्यात किए जाते हैं उसमें 34 परसेंट अकेले हिस्सा अमेरिका का है। दूसरा स्थान रूस का है, ये 22 परसेंट है। और तीसरा स्थान फ्रांस का है दोस्तों, ये 6.7 परसेंट है। तो परसेंटेज में भी थोड़ा देख लीजिएगा, पहला दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट है। अमेरिका द्वारा निर्यात किया गया सर्वाधिक हिस्सा जो सबसे ज़्यादा अमेरिका जो हथियार देता है वो सऊदी अरब को देता है दोस्तों, उसके बाद यूएई को देता है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया को देता है। अमेरिका का जो निर्यात जो करता है वो सबसे ज़्यादा याद रखिएगा सऊदी अरब को देता है, स्टैंड सपोर्टर है सऊदी अरब अमेरिका का, उसके बाद यूएई को देता है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया को देता है। और रूस ने अपने हथियारों के कुल निर्यात का लगभग 35 परसेंट भाग जो है वो भारत का देता है और 12 परसेंट चीन को देता है और 11 परसेंट वियतनाम को देता है। यानी भारत को जो है वो रूस जो है अपने पूरे निर्यात का 35 परसेंट अकेले भारत को देता है, 12 परसेंट चीन को देता है और 11 परसेंट वियतनाम को देता है। अगर सैन्य की दृष्टि की तुलना करें, सैन्य सैन्य शक्ति की सैन्य ताकत की दृष्टि से तुलना करें दोस्तों तो भारत दुनिया का चौथा सबसे शक्तिशाली सैन्य देश है दोस्तों। सैन्य ताकत में चौथा है। पहला है अमेरिका, दूसरा है रूस, तीसरा है चीन, चौथा है भारत और पांचवा जो है फ्रांस है। याद रखिएगा दोस्तों, सैन्य ताकत के मामले में भारत जो है वो पाँचवें स्थान पे था, लेकिन अभी हाल फिलहाल में उसने फ्रांस को पीछे छोड़ दिया और वो चौथे स्थान पर आ गया। तो याद रखिएगा, ये कुल सैनिकों की संख्या नहीं है दोस्तों, कुल सैनिकों की संख्या से नहीं, उसकी आर्थिक स्थिति से हम देखते हैं, उसके संसाधन कितने हैं उस पर डिपेंड करता है, उसके आगे के जो टारगेट्स हैं उस पर डिपेंड करता है। तो इस इस तरह से हम लोगों ने ये रैंकिंग डिराइव किया है, यानी अमेरिका, रूस, चीन, भारत, फिर फ्रांस और पाकिस्तान जो है इसमें सत्रहवें स्थान पर है दोस्तों, ये याद रखिएगा। तो इससे हमको थोड़ी सी तसल्ली मिलती है। चीन के पास सबसे ज़्यादा, याद रखिएगा, अगर सैन्य सैनिकों को देखें तो सबसे ज़्यादा चीन के पास है दोस्तों, eleven twenty one point eight lakh यानी इक्कीस दशमलव आठ लाख यानी इक्कीस लाख अस्सी हज़ार सेना है, सैनिक हैं देश में, हमें चीन के देश में। दूसरे नंबर पर भारत आ जाता है, याद रखिएगा दोस्तों, और तीसरे नंबर पर अमेरिका है। ये थोड़ा ताजुब आपको लगेगा कि भारत के सैनिक जो है वो संख्या में अमेरिका के सैनिक से ज़्यादा है। तो भारत की सैनिकों की संख्या जो है वो लगभग तेरह लाख साठ हज़ार है दोस्तों, और अमेरिका के सैनिकों की संख्या लगभग बारह लाख अस्सी हज़ार है। तो ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों, इसका रिपोर्ट जो है ये देख लीजिएगा। अगला है दोस्तों कि अगर हम देखें देश, ये ये किस तरह से हम लोग बनाए हैं ये आप समझ लीजिएगा। अगला पॉइंट है, अमेरिका के पास चीन की तुलना में चार गुना अधिक विमान है दोस्तों। लड़ाकू विमान सबसे ज़्यादा अमेरिका में है, तेरह हज़ार छः सौ सॉरी तेरह हज़ार तीन सौ बासठ विमान जो है वो अमेरिका के पास लड़ाकू विमान है, जो चीन से चार गुना अधिक हैं। और रूस के पास दुनिया में सबसे ज़्यादा टैंक है दोस्तों, टैंकों की संख्या सबसे ज़्यादा रूस में है, वो लगभग बीस हज़ार तीन सौ टैंक है। और ईरान के बारे में एक स्टडी किया गया था, सिपरी ने एक स्टडी किया था, उसमें देखा था दोस्तों कि ईरान के पास जो है तीन सौ अंठानवे युद्धपोत हैं। तो ये इम्पोर्टेंट है। अब अगला टॉपिक जो है वो विश्व के 50 महानतम नेताओं की जो फार्चून सूची है दोस्तों, उसमें हम देखेंगे, उसमें तीन भारतीयों का स्थान है दोस्तों। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको हम अगले वीडियो में देखेंगे। तो जय हिंद, जय भारत।